हेलो बच्चों, जय हिंद। आज हमारा लेक्चर होगा बच्चों atomic structure का लेक्चर नंबर सिक्स, जिसमें हम पढ़ेंगे बच्चों Moseley experiment. ठीक है, और Moseley experiment द्वारा ये प्रूव्ड हो गया बच्चों कि जो एलिमेंट की जो स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है वो atomic number होता है, that is not atomic mass. ठीक है, और इस पर उन्होंने मोजले ने किया क्या बच्चों, अबाउट टू नाइनटीन थर्टीन में बच्चों, उन्नीस सौ तेरह में इन्होंने एक एक्सरेज एक्सपेरिमेंट किया बच्चों। एक्सरेज एक्सपेरिमेंट जिसे Moseley experiment से नाम से जानते हैं बच्चों। सभी बच्चों को पता है कि नेक्स्ट वीडियो में हम जब डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन पढ़ा रहे थे या cathode रेज पढ़ा रहे थे बच्चों, तो उसमें एक प्रॉपर्टी मैंने बताया था, when cathode ray fall on metal, जब cathode किरणें बच्चों किसी मेटल पर पड़ती हैं then it produce secondary waves, तो ये एक द्वितीयक तरंगे निकालते हैं बच्चों, that is called X-rays, उसी को कहते हैं बच्चों एक्सरेज। अब एक्सरेज उन्होंने क्या किया कि इस प्रकार से एक कैनॉल ट्यूब ले लिया बच्चों, सॉरी जो cathode ट्यूब लिया। अब cathode ट्यूब क्या होती है बच्चों, जिसमें से इलेक्ट्रॉन बीम निकलते हैं, बीम इलेक्ट्रॉनों की बीम ही cathode ray पड़ती है बच्चों। अब इन्होंने एक टारगेट रखा, इस टारगेट पर जो आप देख रहे हैं बच्चों, इस टारगेट पर अलग-अलग मेटल को रखा और मोजले ने लगभग बच्चों, बच्चों पचपन एलिमेंट पर ये प्रयोग करके देखा सीरियल से। जिस प्रकार से उनके atomic number थे बच्चों, उसी तरह से वो सीरियल से उन्होंने बढ़ा के देखा। तो इन्होंने एक मज़ेदार चीज़ पाई, जब यहाँ से cathode ray पड़ते बच्चों, एक्स रेज निकलती सेकेंडरी रे। अब इसको स्लिप से जब एक पतले छिद्र से गुजारते हैं किसी रिफ्लेक्टर से बच्चों, जो कि पोटेशियम फेरिसाइनाइड का रिफ्लेक्टर होता है, इसके क्रिस्टल रखे रहते हैं, जब इस पर टकराती है तो अलग-अलग यहाँ के अकॉर्डिंग अलग-अलग वेवलेंथ frequency आती है एक्स रेज की बच्चों। अब वेवलेंथ निकाल लेने पर उसकी frequency भी हम निकाल सकते हैं, रेसिप्रोकल होता है बच्चों। तो इन्होंने देखा कि पहले हाइड्रोजन को रखा, फिर इन्होंने उसका एक frequency निकाल के देखा, फिर हीलियम को रखा, ऐसे ही लगभग बच्चों पचपन एलिमेंट पर उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया। और एक्सपेरिमेंट करके उसने एक चीज मजेदार चीज पाई बच्चों, जैसे जैसे atomic number इंक्रीज हो रहा था वैसे वैसे उसकी frequency में भी परिवर्तन आ रहा था। अब जब उन्होंने बढ़ते हुए एटॉमिक वेट और frequency की टैली कराया तो एक बड़े मजेदार चीज देखा, उन्होंने frequency का जो रूट था बच्चों वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था atomic number पर। अर्थात जो frequency एक्स रेज निकल रही थी बच्चों, frequency emitted by X-ray by any target element, these are differ, और these root frequency बच्चों, इसकी जो रूट frequency थी वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल थी atomic number पर बच्चों। अर्थात frequency का रूट और atomic number में बच्चों एक सीधा सा रिश्ता आ गया। और इसी पर जब उन्होंने ग्राफ खींचा बच्चों, तो एक straight line ग्राफ प्राप्त हुआ रूट frequency और atomic number बच्चों। तो इन्होंने ग्राफ कुछ इस प्रकार से प्लॉट किया बच्चों। इधर इन्होंने लिया, ये देखो, इधर इन्होंने लिया बच्चों atomic number बढ़ता हुआ क्रम, और इधर इन्होंने लिया बच्चों frequency का रूट जो xrays द्वारा टारगेट से निकाली जा रही थी। तो इन्होंने पाया बच्चों कि ये ऐसी straight line प्राप्त हो रही है, अर्थात जैसे जैसे इनका atomic number बढ़ रहा है बच्चों, frequency के रूट की वैल्यू भी बढ़ रही है। ये देखो, तो यहाँ पर इन्होंने एक ग्राफ प्राप्त किया, तो इस प्रकार से उन्होंने पाया जिस तरह से atomic number बढ़ रहा है बच्चों, ठीक है, वैसी तरह से frequency भी परिवर्तित हो गई। अगर यहाँ अलग अलग एलिमेंट मान लेते हैं, एलिमेंट ए है, एलिमेंट बी है, एलिमेंट सी है, ऐसे बढ़ते क्रम में रखा, तो जब इन्होंने एक लिस्ट बनाई बच्चों, लगभग 55 एलिमेंट पर इन्होंने प्रयोग किया था बच्चों। तो 55 एलिमेंट पर जब इन्होंने लिस्ट बनाई तो एक straight line प्राप्त की। तो इन्होंने क्या किया बच्चों, इन्होंने एक्सपेरिमेंट्स क्या देखा, frequency का जो रूट होता है बच्चों वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है जेड के। अब बिल्कुल बराबर करने के लिए उन्होंने दो कांस्टेंट रखे बच्चों, तो ये frequency का रूट इज इक्वल टू हो गया ए और जेड माइनस बी बच्चों, जहां ए एंड बी बच्चों एक प्रकार के कांस्टेंट हैं और ए प्रोपोर्शनल कांस्टेंट, बी किसी xrays का बच्चों स्पेसिफिक कांस्टेंट होता है वो दिया रहता है। तो आप इन कांस्टेंटों को निकाल दो बच्चों, तो ये हमारा प्राप्त होता है, अर्थात frequency का रूट डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसके होता है। इसका मतलब उन्होंने क्या निकाला बच्चों, इससे निष्कर्ष ये निकाला कि जेड बच्चों that is that is a specific property of element बच्चों, एलिमेंट के जो एलिमेंट की प्रॉपर्टी होती है बच्चों वो अच्छे से डिफाइन होती है atomic number से। पहले माना जाता था बच्चों मेंडलीफ के ज़माने में कि मास नंबर चेंज करने पर ये बदल जाता है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं था। तो जब इन्होंने बच्चों atomic number की खोज कर डाला, एक्सपेरिमेंट्स इसको प्रूव भी कर डाला कि किसी भी एलिमेंट के अलग-अलग एलिमेंट का एक हाँ, atomic number बच्चों अलग-अलग होता है, ठीक है। तो अलग-अलग एटॉमिक मास नंबर को जब हम atomic number को बदलते हैं बच्चों, तो यहाँ पर इन्होंने एक ग्राफ प्राप्त किया। अब जब उन्होंने पहले माना जाता था बच्चों, पहले जब उन्होंने इस प्रकार से ग्राफ प्लॉट किया, इधर बच्चों ए है, ध्यान रहे मैंने जेड लिया है, यहाँ पर ए ले रहे हैं, और अगर इसके frequency के रूट में ग्राफ खींचा जाए बच्चों तो ये जो है जिक जैक इस प्रकार से बच्चों ये रेखाएं प्राप्त होती हैं। इसका मतलब कि जैसे जैसे एटॉमिक वेट बढ़ता रहता है बच्चों, वैसे वैसे कहीं frequency बढ़ जाती, कहीं घट जाती, कहीं बढ़ जाती, तो ये स्पेसिफिक प्रॉपर्टी बच्चों ये नहीं होती है, ठीक है। अब इसकी स्पेसिफिक प्रॉपर्टी जब इसका straight line रह रहा, इसका मतलब जैसे जैसे बच्चों atomic number बढ़ रहा है वैसे वैसे इसकी frequency में भी परिवर्तन हो रहा है। लेकिन जब मास नंबर में और frequency में ग्राफ खींचा बच्चों तो जिगजैग लाइन आई, तो इसका मतलब क्या निकला बच्चों, atomic mass number that is a not a specific property of element, that is a S atomic number the specific property of element. इसलिए बच्चों अब मेंडलीफ की पीरियोडिक टेबल जो मास नंबर थी उसमें चेंज करना पड़ा और बोर्न, अम, ये मोजले ने बच्चों उसमें परिवर्तन किया और परिवर्तन करने पर जो पीरियोडिक टेबल बेस थी एटॉमिक मास पर मेंडलीफ की, उसको atomic number पर वर्क कर दिया और मॉडर्न पीरियोडिक टेबल की नींव रखी। तो इन्होंने क्या दिखाया कि जैसे जैसे atomic number बढ़ रहा है बच्चों और frequency बदल रही है, एलिमेंट की प्रॉपर्टी भी बदलती रहती है। आई बात समझ में? तो उन्होंने एक मॉडर्न पीरियोडिक टेबल दिया कि proper physical and chemical property of element is functional to the atomic number, not mass number. ठीक है, atomic number पर यही मॉडर्न पीरियोडिक टेबल है। जबकि मेंडलीफ ने क्या कहा था कि property of element is directly proportional या functional to the mass number बच्चों। लेकिन जब मास नंबर में यहाँ जिगजैग लाइनें प्राप्त हुई, ये उसकी प्रॉपर्टी को दिखा नहीं रही थी बच्चों। तो इस प्रकार से मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बेस हो गई बच्चों atomic number पर, और तब जो परिवर्तन किया गया है बच्चों मोजले द्वारा और बनाया मॉडर्न पीरियोडिक टेबल बच्चों। ठीक है, तो ये आपने देखा बच्चों कि atomic number क्यों स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है किसी एलिमेंट की, और मोजले ने बच्चों एक्सरे एक्सपेरिमेंट द्वारा ये प्रूव कर दिया। एक्सरे एक्सपेरिमेंट क्या है बच्चों? जब हम cathode ray को अलग-अलग एलिमेंट पर डालते हैं तो अलग-अलग frequency निकलती है बच्चों, और उन्होंने जब पाया लगभग 55 एलिमेंट पर लगातार क्रम से एक्सपेरिमेंट किया बच्चों, बढ़ते हुए atomic number 55 तक गए, और उन्होंने जब देखा frequency जो निकल रही थी xrays की और एलिमेंट का जो atomic number था उसके रूट और उसके जेड में बच्चों अर्थात atomic number में एक विशेष रिलेशन निकला, और जब उन्होंने रिलेशन दिखाया तो वही कहलाता है बच्चों Moseley experiment. उन्होंने रिलेशन देखा था कि किसी भी रेडिएट frequency की रूट का स्क्वायर ए, ए रूट का root is equal to A Z minus B के बराबर होता है, जहां ए और बी बच्चों कांस्टेंट होते हैं। मास नंबर में ये frequency में जिगजैग होता है, जबकि straight line प्राप्त होती है जो प्रूव्ड करती है बच्चों specific property of element that is atomic number not mass number. ठीक है, तो चलो बच्चों आज तक यहीं तक, हम आशा करते हैं बच्चों आपको अच्छा लगा होगा। ठीक है, लिखने के लिए आता है तो यहाँ से बच्चों ये पोटेशियम फेरिसाइनाइड का क्रिस्टल होता है जो रिफ्लेक्टर का काम करता है, और रिफ्लेक्ट होकर के इसने जब स्पेक्ट्रम लिया बच्चों, एक्सरे का स्पेक्ट्रम, और स्पेक्ट्रम से वेवलेंथ का मेजर करके उसकी उन्होंने frequency निकाल ली। frequency निकालने के बाद उन्होंने रिलेशन देखा कि अगर धीरे धीरे atomic number change हो रहा है तो इसकी frequency भी धीरे धीरे चेंज हो रही है, और इसमें जब frequency के रूट और atomic number में ग्राफ खींचा तो एक सीधी लाइन प्राप्त होती है जो प्रूव करती है कि हर एलिमेंट का बच्चों अपना स्पेसिफिक गुण होता है, और जैसे जैसे atomic number बढ़ता है या घटता है तो उसकी प्रॉपर्टी भी उसी तरह से चेंज होती रहती है। तो बस बच्चों आज की वीडियो यहीं तक, अच्छा लगता है तो लाइक करिएगा, नहीं कोई बात नहीं। Thank you very much.